C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनी पुस्तक सारंगी इकाई एक, अध्याई एक, परिवार, प्रिष्ठ संखिया, एक, चित्र और बातचीत जिस पे एक चित्र दिखाया गया है, जहाँ दादा-दादी, माता-पिता, चाचा-चाची और कुछ बच्चे है यहाँ पर पिता-जी अपनी एक बच्ची के साथ रंगोली बना रहे हैं, जिसमें वो फूल का चित्र बना रहे है माता-जी, अपनी बेटी के बाल काहड रही है दादी, एक चोटे बच्चे को नहला रही है कुछ बच्चे अपने हाथों पर लट्टू नचा रहे हैं, और वो खुश हो रहे हैं पूरा परिवार काम करने में एक दूसरे का सहयोग कर रहा है एक लड़की गाए को चारा खिला रही है बच्चों को पोस्टर देखने के लिए परियाप्त समय दें पोस्टर में दिखाये गए घर परिवार एवं कारियों के विशय में बातचीत करें बातचीत के बिंदू इस प्रकार हो सकते हैं एक इस घर में कौन-कौन है दो वे क्या-क्या काम कर रहे है तीन बच्चे रंगोली क्यों बना रहे होंगे चार क्या हथेली पर लट्टू चलाने पर गुद-गुदी होती है पांच आपको इस पोस्टर में सबसे अच्छी बात क्या लगी और क्यों यह सुनिश्चित करें कि कक्षा के सभी बच्चों को अपने घर परिवार के विशय में अपनी भाशा में कहने की स्वतंतरता एवं अवसर मिलें प्रिष्ठ संखिया दो सुने कहानी मीना का परिवार मीना के परिवार में साथ लोग है उसके दादा, दादी, माता, पिता, चाचा, मीना और उसका चोटा भाई दिवाकर मीना को अपने भाई के साथ खेलने में बहुत आनन्द आता है दिवाकर भाग कर कमरे के किवार के पीछे छिप जाता है मीना उसे ढूंड लेती है तो वह जोर-जोर से हसता है इस प्रिष्ठ पर कुछ चित्र दिये गए है जिसमें परिवार के सभी सदस्य अपनी अपने क्रिया कलापों में व्यस्त है यहां एक चित्र दिया गया है जहां मीना अपने भाई को गिनती सिखा रही है यहां एक और चित्र दिया हुआ है जहां चाचा जी दिवाकर को खिला रहे है मीना उसे गिनती सिखाती है दिवाकर कहता है एक, दो, तीन, चार तो मीना कहती है चाचा जी हमसे करते प्यार तभी चाचा जी आ जाते हैं और दिवाकर को गोद में उठा लेते हैं मीना, चाचा जी और दिवाकर बरामदे में जाते हैं, जहां दादी और माँ फल काट रही हैं. मीना के पिता और दादा जी गमलों में पानी दे रहे हैं. प्रिष्ठ चार थोड़ी दिएर में मा सब को फल देती हैं, सब लोग मिल जिलकर खुशी से फल खाते हैं और आपस में बाते करते जाते हैं. कितना प्यार भरा है मीना का परिवार मालती देवी इस प्रिष्ठ पर एक चित्र है जिसमें माँ पूरे परिवार को फल दे रही है और सभी हसी खुशी बातचीत का आनंद ले रहे हैं शिक्षन संकेत बच्चों के साथ उनके परिवार के विशह में बातचीत करें परिवार में कौन-कौन हैं और वे घर में क्या-क्या काम करते हैं आप घर में कौन-कौन से खेल-खेलते हैं आप घर के किन कामों को करने में सहायता करते हैं आदी प्रिष्ठ संख्या पांच बातचीत के लिए एक इस कहानी में कौन-कौन है दो, मीना के भाई का नाम क्या है? तीन, आप अपने घर में कहां कहां छिप सकते हैं चार, एक, दो, तीन, चार, चाचा जी हमको करते प्यार चाचा जी की जगा दादा, नाना, नानी और अपने परिवार के अन्य लोगों के लिए इन पंतियों को गाईए शब्दों का खेल एक, इस कहानी में दिवाकर, दादा जी और दादी जी हैं आँखें बंद करके इन शब्दों को बोलिए, इनकी पहली ध्वनी बताईए दो, दा से शुरू होने वाले कुछ और शब्द बताईए तीन, यहां दिये हुए शब्दों को लिखिये दादा और दादी शब्दों को पहचान कर उन पर घेरा लगाईए शिक्षन संकेत बच्चे दी, दे, दो आदी से शुरू होने वाले या अपनी भाषा के शब्द भी बता सकते हैं उन्हें सुईकार करें और बोट पर लिखें फिर बच्चों को अनुमान से पढ़ने के अवसर दें शब्दों की ओर संकेत करते हुए आप पूछ सकते हैं किसने कौन सा शब्द दिया था दिवाकर, दादा जी, दर्वाजा, अदरक, चाद, दस गेंद आदी शब्दों की सहायता से दा ध्वानी और उसकी आकरिती की पहचान करवाएं प्रिष्ठ संख्या छे पांच यह कहानी मीना के परिवार के बारे में है यहां मीना शब्द लिखने का प्रयास कीजिए छे यहां दिये गए शब्दों को पढ़ने और लिखने का प्रयास कीजिए नाना, नानी, मामा, मामी, दादा, दादी, दीदी, मा साथ यहां दिये गए चित्रों के नाम बताईए और पढ़िए नीम यहां नीम की कुछ पत्तियां दिखाई गई है नदी यहां नदी की धारा दिखाई गई है दाना यहां कुछ दाने बिखरे पड़े हैं शिक्षन संकेत प्रिष्ट चार पर दिये गए चित्र में मीना के परिवार के सदस्यों की पहचान करवाएं नाना नानी दादा दादी मामी आदे रिष्टों के विशे में पूछें मीना शब्द के आधार पर म और न की ध्वनी एवं आकरिती की पहचान करवाएं माला, मकान, नल आदी शब्दों की सहायता भी ली जा सकती है बच्चों से द, म, न की ध्वनियों वाले शब्द बताने के लिए कहें बच्चों की मात्र भाषा के शब्दों को भी स्विकार करें प्रिष्ट संख्या साथ, खेल गीत यहां एक चित्र है, जिसमें एक महिला, एक बच्चे को गोद में उठाय हुए खेला रही है चंदा मामा दूर के चंदा मामा दूर के, पुए पकाएं बूर के आप खाएं थाली में, मुन्ने को दें प्याली में प्याली गई तूट, मुन्ना गया रूट लाएंगे नई प्यालियां, बजा बजा के तालियां मुन्ने को मनाएंगे, हम दूद मलाई खाएंगे साभार एक लव्य पहेली, यहां एक चित्र है दो बच्चे हैं, जो एक भूल भुलया पार करके स्कूल जाने का प्रियास कर रहे हैं दो बच्चे अपने स्कूल का रास्ता भूल गए है उन्हें उनके स्कूल तक पहुचने में उनकी सहायता कीजिए शिक्षन संकेत गोलाकार समुह में एक दूसरे की हथेली पर ताली बजाते होए ये खेल गीद बच्चों के साथ गाई है अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनी पुस्तक सारंगी वाचनस्वर असर नवाज उस्मानी और सुम्बुल शकील तक्नीकी निर्देशन बटी लैंग लिंग्डो ध्वन्यंकन मयंक कुमार निर्माण सहायक तनु गुपता निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती C.I.E.T.N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत